नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एको नई वीडियो में दोस्तों अज जो नोटिफिकेस्ट लेके आए हैं DRDO की तरफ से जी हाँ दोस्तो DRDO में आप सभी के लिए हाँ पर वेकेंसी निकले हुए है आप चाहे डिडिगरी वाले हैं आप चाहे डिप्लोमों वाले हैं, आप इसमें आराम से apply कर सकते हैं, तो क्या criteria होने वाला है कि इस तरीके से आपको apply करना है, education qualification के हमें आपर बात करेंगे, age limit के हमें आपर बात करेंगे, बात करेंगे आपको आपको कितनी salary मिलने वाली है, और सबसे important चीज कि आपको salary की अपनी में apply करने की, तो आप जरूर से इसमें apply कीजिएगा, इसी के साथ हमास की वीडियो शुरू करते हैं, देखिए दोस्तो, DRD के तरफ से नई vacancy निकली हुई है, जिस प्रकार मैंने आपको बताया है कि आपको डिगरी के साथ साथ डिप्लोमों वाला है, इस तोडियन जो notification थी, हमने कुछ time पहले भी आपके लिए हाँ पर present की थी, बट उसकी large debt कुछ और थी, अब large debt की आगे बढ़ा दी गई है, तो आपके बाप वापिस से मोका आया है कि आप इसमें जरू से apply करें, ठीक है, तो graduate apprenticeship के लिए vacancy है यहाँ पर, और technician diploma apprenticeship है, मतलब degree holder उस साथ में diploma holder भी इसको apply कर सकते हैं, बात करते हैं, number of vacancies की, तो यहाँ पर 57 vacancy का criteria रखा हुआ है, तो काफी बढ़िया मोका है इसमें आपको apprenticeship करने का, ठीक है, online mode के थूरू ही आपको apply करना है, किसी परकार कोई भी offline form आपर नहीं रखा गया है, selection procedure के दिए हम बात करते हैं, तो यहाँ एक simple सा आपका task of preparation रखा जाएगा, sort list करने के लिए, आपको sort list किया जाएगा, उसके बाद, sort list किसके थूरू किया जाएगा, आपके marks के recording, ठीक है, तो आपको इस जिसको ध्यान में रखना है, ठीक है, और आप यदि select होते हैं, तो यह आपको आपकी email ID पर बता देंगे, इ ठीके न, age limit इन्होंने disclose नहीं की है, बट जो apprenticeship rule होते हैं, उसके according है, आपकी है पर age रखी गई है, application thesis नहीं होने वाली है, दोस्तों, काफी अच्छा है यह, कि आपके लिए कोई भी application thesis नहीं रखी गई है, क्योंकि online mode के थूरू आपको apply करना है, education qualification के दिए हम बात करते हैं, जिस पकार मैंने आपको बताया, कि जिस भी trade में, आपको यहाँ पर क्या है, degree है, उसी trade में आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, apply करना पड़ेगा, यदि मैं आपको यहाँ पर one by one, सबी चीज़े बताओ, तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, कि जिस तरीके से ह आया था बापिस हम इसके लिए हाप आया हैं तो मैं वन बाइवान है पर डिगरी को डिस्क्लोस कर देता हूं देखिए कम्प्रो साइंस इंजिरिंग वाले एपस में अप्लाई कर सकते हैं आठ वेकेंसी के साथ Electrical Electronics Engineering तीन वेकेंसी हैं आपर Electronics and Computation Engineering के लिए चार वेकेंसी हैं mechanical engineering के लिए 11, library science के लिए 3, automobile engineering के लिए 2 vacancy का criteria अखा हुआ है, इस तरीके से यहाँ पर 31 नमबरा पोस्ट रखी गई है, यह है आपकी क्रेटिकरी graduate apprenticeship में, जिसमें आपको 9000 रुपे पर मन्थ मिलने वाले हैं और एक साल के आपके training हाँ पर होने वाली है, बात करते हैं next category की जो क communication engineering के लिए 5 vacancy है, instrumentation engineering के लिए 1 vacancy है, mechanical engineering के लिए 10 vacancy रखी गई हैं दोस्तों, यहाँ आपको 26 vacancy से diploma holder के लिए 8000 रुपे पर मन्थ आपको salary मिलने वाली है और आपको एक साल के हाँपर training होने वाली है, ठीके आप training जरूर से किजिएगा दोस्तों, काफी important होता है आपको training कर ठीके न, यह आपको बाद में पता लगता है कि यदि हम किसी जगे पर इतनी बड़ी company से apprenticeship करते हैं, training करते हैं, तो कितना बड़ा benefit आपको मिलता है, ठीके दोस्तों, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर सारी चीजे करना है, यदि हम आपको आगे लिए जाते हैं, तो आपक आपको form को fill out करना है, starting date के दिए हम बात करते हैं, यहाँ पर पांच जुलाई रखी गई है, और यहाँ पर जो large date है, वो 20 जुलाई होने वाली थी, लेकिन इसको बड़ा दिया गया है, extend कर दिया गया है, वो 14 अगस्त इसकी large date है, यहाँ पर होने वाली है, दोस्तों, तो क Telegram चैनल पर मिल जाएगी, आप हाँ से जाकर जरू चेक आउट करें, और हाँ से form को fill करना आपके लिए काफी जादा easy हो जाएगा, तो अभी तक आपने हमारे Telegram चैनल जोई नहीं किया है, दोस्तों, तो Telegram चैनल को join किजिए, साथ में चैनल को subscribe नहीं किया है, तो चैनल को subscribe करके bell icon को भी hit कीजिए, इससे आने वाली जोब की notification सबसे पहले आपके बाद को हो जाएगी, और all की बटन को प्रेस करना ना भूलिए, अब हम मिलते हमारे next वीडियो में नई वीडियो के साथ, तब तक किला आप हमाई सब बने रहे हैं, thank you for watching.